नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ramanujan Classes में। JEE advance 2020 के video solution की सीरीज में अब हम डिस्कस करेंगे लिमिट्स चैप्टर के क्वेश्चंस। तो जो limits चैप्टर है उसके दो क्वेश्चन आए हैं JEE advance में इस बार, वो भी सेपरेटली क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन पेपर वन में आया था और एक क्वेश्चन आया था पेपर टू में। तो ये मैंने जो फर्स्ट क्वेश्चन लिया है पेपर वन का, देखते हैं इसको डिस्कस करते हैं ना। और इस तरीके के सवाल है ना, जैसे यहां पर कुछ कोएफिशिएंट प्रॉब्लम फाइंड करने वाला सवाल दिया है, इसका मैंने सेपरेटली लेक्चर्स बना रखा है, है ना। तो ये सवाल आपसे बन जाना चाहिए, ये सवाल काफी इजी है, ठीक है। मतलब आमतौर पर जो हमारे कोचिंग्स के पैकेज होते हैं या सिंगेज में बोल सकते हो, ये सवाल एज it is है, है ना। सिंगेज में एक सवाल है, यहाँ पर ई की पावर माइनस वन की जगह यहाँ पर ई है और यहाँ पर वन प्लस एक्स है, इतना सा डिफरेंस है, ठीक है। देखते हैं क्या क्वेश्चन है। Let E denotes the base of the natural logarithm, है ना। नहीं बोल रखा था तब भी हम मानते हैं कि ई जो होता है वो बेस होता है नेचुरल लॉग का, है ना। फिर भी उन्होंने लिख रखा है पर अच्छी बात है। The value of real number alpha, real number कोई सा अल्फा, उसकी बात हो रही है, for which the right hand limit, है ना, ये जो फंक्शन है इसका जो राइट हैंड limit है जीरो प्लस, है ना, मतलब जीरो पर R H L right hand limit is equals to non zero real number, है ना। हमें अल्फा की ऐसी वैल्यू बताना है जिसके लिए जब हम limit को सॉल्व करें तो हमारा आंसर क्या है, नॉन जीरो रियल नंबर, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले limit का जब भी सवाल आता है तो हम क्या चेक करते हैं, उसका फॉर्म चेक करते हैं, है ना। मतलब जब भी हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर सबसे पहले क्या देखता है कि बीमारी चेक करता है कि कौन सी बीमारी है। तो उसी प्रकार से limit में हम फॉर्म चेक करते हैं। तो फॉर्म चेक करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर जीरो रखा तो वन माइनस जीरो वन, तो वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म बनेगा। तो वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म बनेगा, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म, तो कितना सॉल्व करेगा, ई की power limit x tends to zero plus, ये पावर आगे आ जाती है और इसमें से एक कम हो जाता है। ये हमने पहले पढ़ चुका, कहां पर, ये वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म है। तो यहाँ से वन से वन गया, एक्स से एक्स गया, तो कितना बचा माइनस वन, तो ई की पावर माइनस वन, ये भी ई की पावर माइनस वन, तो ऊपर बन गया जीरो और नीचे भी जीरो है, तो जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रहा है, मतलब इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बन रहा है, ठीक है। तो अब इसको हम सिंप्लीफाई करते थोड़ा बहुत कुछ, है ना। तो ये इतना वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म बन रहा है, है ना। पूरा एक्सप्रेशन वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म नहीं बन रहा है, केवल इतना टर्म वन की, वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म बन रहा था, और इसका जब हम वैल्यू कैलकुलेट किया तो इसका वैल्यू आएगा ई की पावर माइनस वन, ये भी ई की पावर माइनस वन, तो जीरो और नीचे भी जीरो, तो जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रहा है, ठीक है। अब क्या करें, है ना, मैंने आपको लॉग में या पहले भी कहीं ना कहीं लिमिट्स में ही बताया कि हम किसी भी एक्सप्रेशन को, एक्सपोनेंशियल को लॉग में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो क्या ये जो कुछ something to the power something है इसको हम लॉग में लिख सकते हैं क्या? अगर आप बुरा नहीं मानो तो, है ना, अब बुरा मान जाओ तो मैं कुछ नहीं कर सकता। क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं? क्या लिख सकते हैं क्या? यस, लॉग यहां पर बेस में कितना है, ई होता है, कुछ नहीं है तो, क्योंकि लॉग का जो बेस है वो कितना है, ई दे रखा है, है ना। तो ये जो बेस, ये ई और ई सेम कैंसिल हो जाते हैं तो यही का ही बचता है ना, है ना। अरे एक प्रॉपर्टी होती है ना कि ये दो अगर दोनों सेम है तो इसका वैल्यू कितना आता है, वन माइनस एक्स की पावर वन बाई एक्स, है ना। मतलब इसको हम ऐसा लिख सकते हैं। तो मैंने क्या किया, और ये वन बाई एक्स को प्रॉपर्टी से आगे आ गया, है ना। यहाँ पर बेस लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मेंशन है। तो इस टर्म को वन माइनस एक्स की पावर वन बाई एक्स को मैंने ऐसा लिख दिया, है ना, e to the power one by x into log one minus x, है ना। माइनस कितना लेगा, ई की पावर माइनस वन अपॉन कितना बच रहा है, एक्स की पावर अल्फा। सर ये आपको कैसे पता चल गया सर, है ना, ये बस अभी पेपर आया है ना कुछ देर पहले और मैंने सॉल्व करके देखा और आंसर आ गया तो इसलिए पता चला। ये नॉर्मली लॉग में भी सिखाया जाता है, है ना। और यहाँ पर क्या हो रहा था कि कुछ मामला फंस रहा था, मतलब कुछ कॉमन भी नहीं आ रहा था, कुछ रेशनलाइज भी नहीं हो रहा था। जितने भी मैंने आपको लिमिट के फंडे पढ़ा रखे हैं वो यहाँ पर एक भी इस्तेमाल नहीं हो रहा है ना, तो रेशनलाइज करो। तो मैंने क्या किया, ये ई वाली टर्म थी, ये तो कांस्टेंट है, इसको क्या मैं ई में बदल सकता हूँ? तो यस, ताकि दोनों ई जैसे हो गए तो शायद कुछ कॉमन आ जाए, पता नहीं है पर शायद कुछ कॉमन आ जाए, है ना। तो मैंने अगली स्टेप में लिखा limit x tends to zero plus, अब यहां से ई की पावर माइनस वन मैंने कॉमन ले लिया पूरा। तो जैसे ही मैंने ई की पावर माइनस वन कॉमन लिया तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, यहाँ पर ई की पावर माइनस वन का डिवाइड होगा तो ऊपर ई की पावर प्लस वन हो जाएगा, तो ई की power one by x log one minus x plus one हो जाएगा। ये प्लस वन कौन सा हुआ, क्योंकि यहाँ पर ई की पावर माइनस वन का डिवाइड किया, minus one divide by x की पावर अल्फा। क्या किया, ई की पावर माइनस वन यहां से भी और यहां से कॉमन ले लिया, तो यहां से कॉमन लिया तो कितना बचा वन, और यहाँ पर जब ई की पावर माइनस वन कॉमन लिया तो यहाँ तो कॉमन था नहीं तो डिवाइड मार दिया, तो ई की पावर माइनस वन का जब डिवाइड मारा log one minus x divide by e की पावर माइनस वन मतलब one by e, one by e ऊपर जाके कितना आएगा ई, तो बेस से में पावर एट हो जाएगी तो प्लस वन ऊपर आ जाएगा, है ना। ये छोटी सी कैलकुलेशन है, इसमें आपको इतना दुखी नहीं होना है। अब मैंने आपको लिमिट में e की power x minus one upon x मैंने सिखाया था कि वन होता है, है ना। तो मैंने क्या किया, इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। किस पूरी टर्म्स का, जो ऊपर ये जो पावर है ना, इसका मैंने मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, one by x log one minus x plus one, इसका डिवाइड भी कर दिया और ऊपर मल्टीप्लाई भी कर दिया। ये जो मल्टीप्लाई किया इसको मैंने बोल दिया एक्स, या बोल दो कैपिटल ए, कैपिटल कौन है, यही यही टर्म है, है ना। तो अब ध्यान से देखते हैं कि limit x tends to zero, zero plus, यहां पर जीरो प्लस रखा तो कितना आएगा, one minus one, one minus zero one, log one zero, zero upon zero plus one. इस पूरे को कैलकुलेट करोगे तो इसकी लिमिटिंग वैल्यू आएगी जीरो। जैसे मैं आपको बता देता हूं, limit x tends to zero plus log one minus x by x plus one. मैं क्या बोल रहा हूं कि इसकी जब मैं लिमिटिंग वैल्यू कैलकुलेट करूंगा तो वो कितनी आएगी, जीरो आएगी। जैसे यहां पर जीरो लॉग वन जीरो, ये भी zero, zero by zero form, L hospital लगाया तो एल हॉस्पिटल लगाने से कितना आंसर आएगा बताओ। यहां से एल हॉस्पिटल लगा दिया तो one upon one minus x minus one upon कितना आ जाएगा वन, है ना, केवल इतने में लगा रहा हूं। तो यहां से कितना आएगा, limit एक्स टेंड्स टू कितना आएगा जीरो, तो ये तो जीरो हो गया और ये कितना बचा वन, तो one by one, one into minus one minus one, minus one by one minus one, minus one plus one zero. तो ये वाली क्वांटिटी जीरो को टेंड कर रही है, ये भी जीरो को टेंड कर रही है, तो e की power x minus one upon x, ये पूरा मसाला कट के कितना आ जाएगा वन, है ना। तो फाइनली अगली स्टेप में कितना बचेगा, ये limit x tends to zero e की power x minus one upon x, ये वन होता है जब ये एक्स जीरो को टेंड करता है, तो ये वाली क्वांटिटी जीरो को टेंड कर रही है, मैंने अभी बताई आपको, है ना। तो कितना बचा बताओ फाइनली, तो हमारे पास जो सवाल सुंदर सा बचा, limit x tends to zero plus कितना बचा, e की पावर माइनस वन ब्रैकेट, ये a बचा, a कौन था हमारा, a हमारा था one by x log one minus x plus one divided by x to the power alpha, है ना। E to the power minus one को तो बाहर लिख लो, है ना, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, एक पॉजिटिव क्वांटिटी है वन बाई ई, है ना। इसको थोड़ा बहुत मैंने एलसीएम लिया तो अगली स्टेप में क्या आएगा, limit x tends to zero plus, LCM लिया तो यहाँ पर x का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो log one minus x plus x upon नीचे x आ जाएगा ये वाला, और x की पावर अल्फा था तो x की पावर अल्फा प्लस वन हो जाएगा, है ना। अब जब भी कोफिशिएंट्स फाइंड करने वाले प्रॉब्लम्स करते हैं तो मैंने आपको सिखाया था हम सीरीज का इस्तेमाल करते हैं। लेक्चर्स जाके देखें, limit की प्लेलिस्ट में जाना, और वहां पर मैंने समझा रखा है कोफिशिएंट्स प्रॉब्लम, और वहां पर मैंने स्ट्रिक्टली बोल रखा था और मैंने काफी प्रॉब्लम करवाए, और वहां पर मैंने बोला था कि जब भी कोफिशिएंट वाले प्रॉब्लम पूछे तो हम सीरीज का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं, सीरीज का इस्तेमाल करते हैं। तो बस अब यहां पर हम किसका इस्तेमाल कर लेंगे, सीरीज का। अब आपको लॉग वन माइनस एक्स की सीरीज याद होना चाहिए, अगर वो याद नहीं फिर तो दिक्कत है ना। ये ए कौन सा था समझ में ना, यही वाली क्वांटिटी ए थी, तो इस ए को मैंने यहां लिख दिया, है ना। खैर अब इसको मैं यहां से हटाता हूं क्योंकि मुझे सीरीज लिखना पड़ेगी, है ना। चलिए, तो लॉग वन माइनस एक्स की सीरीज, मैंने आपको लॉग वन प्लस एक्स की सीरीज पढ़ाई थी, तो वहां पर एक्स की जगह क्या रखना, माइनस एक्स, तो वन माइनस एक्स की जो सीरीज आएगी वो आएगी minus x minus x square by two minus x cube by three, ऐसे चलते जाएगा, फिर and so on plus x. ये किसकी सीरीज रखी मैंने, लॉग वन माइनस एक्स की, अपॉन कितना आ रहा है, एक्स की power alpha plus one, limit आ रहा है x tends to zero plus. Sir वो ई की पावर माइनस वन तो लिखा नहीं, ये लिख दिया, है ना। अब यहां से x और ये माइनस एक्स कैंसिल हो गया। अब हमें अल्फा की ऐसी वैल्यू चाहिए कि इसकी जो लिमिटिंग वैल्यू हो वो नॉन जीरो हो, है ना। कैसी वैल्यू, नॉन जीरो हो ना, नॉन जीरो, ठीक है। <coughs> अगर अल्फा मेरा जीरो हो गया तो x की पावर कितना बचेगा, वन, और यहां पर कितना बचेगा, x की पावर टू। तो जब x की पावर वन का डिवाइड करेंगे तो यहां पर भी x मौजूद होगा, यहां भी x मौजूद होगा, सब में x मौजूद होगा, है ना। तो सब में x मौजूद होगा और फिर limit x tends to zero होगी तो ऊपर क्या हो जाएगा, जीरो जीरो हो जाएगा। तो अल्फा जीरो नहीं हो सकता। अल्फा अगर वन हुआ तो अल्फा वन के होने से कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, तो नीचे हो जाएगा x की पावर टू। जब मैं यहां पर सेपरेट करूंगा, मैंने जब अल्फा वन रखा तो नीचे टू हो गया, तो x की पावर टू जब मैं सेपरेट करूंगा तो e की power minus one, limit x tends to zero plus x की पावर टू को सेपरेट किया तो यहाँ कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बचेगा, माइनस वन बाई टू। यहाँ पर x की पावर टू कैंसिल होएगा तो एक x तो बचेगा, माइनस एक्स बाई थ्री, फिर आगे भी कुछ एक्स स्क्वायर बचेगा, और जब मैं x tends to zero plus रखूंगा तो ये सारी क्वांटिटी क्या हो जाएगी, जीरो, तो अकेला क्या बचेगा, माइनस वन बाई टू। तो minus one by two into minus one मतलब minus one by two e limiting value आ जाएगी। कब, जब अल्फा कितना होगा, वन। तो क्या किस अल्फा की वैल्यू के लिए इसकी लिमिटिंग वैल्यू क्या आ जाएगी, non zero real number alpha की वैल्यू वन के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो अल्फा वन आएगा। सर अल्फा टू क्यों नहीं हो सकता? अगर अल्फा टू हुआ तो यहां पर क्यूब हो जाएगा और यहां पर न्यूमरेटर की डिग्री डिनोमिनेटर से छोटी रहेगी, मतलब डिनोमिनेटर की डिग्री ज्यादा रहेगी। तो इस केस में जब limit x tends to zero होता था तो मैंने सिखाया था कि limit एग्जिस्ट नहीं करती है, पर यहां पर limit एग्जिस्ट करती है, है ना। इसलिए यहां पर क्या होना चाहिए, अल्फा क्या होना चाहिए, सबसे पहला नंबर क्या होना चाहिए, टू, सॉरी वन, है ना। तो अल्फा इक्वल्स टू वन के लिए इस क्वेश्चन की जो लिमिटिंग वैल्यू होगी वो नॉन जीरो रियल नंबर होगी। तो इस, इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आएगा वन, है ना। चलिए अब मैं सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर छापता हूँ, वो आया था पेपर टू से, है ना। तब तक आप इसको इत्मीनान से नोट कर लीजिए, समझ लीजिए, रिकेप करके देख लीजिए, नहीं समझ में आया हो तो, है ना।